कोई मुझे पूछ दाए कि आप के भाई को ठंड नहीं लगती छोटी सी टी-शर्र पेशंट के चल रहें ठंड में ठंड से इने बचाओ क्छी ने किसीने मुझे कल कावे ठंड से इने बचाओ जावड द पहनो आलो फिर किसी ने मुझे पूछा कि आपको डर नहीं लगता इनकी सुरक्षा के लिए अब कश्मीर जा रहे हैं, पंजाब से घुज़ेंगे, तमाम लंबी यात्रा करेंगे कश्मीर तक डर नहीं लगता, तो नहीं, मेरा जवाब यह है, कि यह सत्य का कबच पहन के चल रहे हैं और मेरे बड़े भाई, यह नहीं देखो, सबसे ज़्यादा गर्व तुम पर है क्योंकि, क्योंकि पूरा सत्ता का जोर लगाया गया सरकार ने हजार करोड रुपे खर्चे, इनकी छवी को खराब करने के लिए लेकिन यह सच्चाई से पीछे हटे नहीं इन पर उजन्सिया लगाई गई, यह दर्य नहीं योद्दा हैं अडानी जी, अमवानी जी ने बड़े से बड़े नेता खरीद लिए देश के सारे PSU खरीद लिए, देश की मीडिया खरीद ली लेकिन मेरे भाई को नहीं खरीद पाए और ना कभी खरीद पाएंगे नफरत के बाजार में महबत की दुकान खोली है आज उत्तर प्रदीश की धर्ती पर भारत जोड़ो यात्रा का स्वागत करते हुए मुझे बहुत ही गर्व हो रहा है गर्व उन भारत यात्रियों पर एक एक देश वासी पर जो इस यात्रा से जुड़ा क्योंकि इस यात्रा की जो भावना है वा प्रेम एक्ता की सद भावना की जो भावना है उसी भावना ने इस देश का नीव डाला मुझे आप सब पर गर्व है कि तीन हजार किलो मीटर चल कर कन्या कुमारी से पैदल आप आज यहां तक पहुँचे हैं और मेरे बड़े भाई इन्हें देखो सबसे जादा गर्व तुम पर है क्योंकि क्योंकि पूरा सत्ता का जोर लगाया गया सरकार ने हजार करोर रुपे खर्चे इनकी छवी को खराब करने के लिए लेकिन यह सच्चाई से पीछे हटे नहीं इन पर एउजन्सिया लगाई गई हैं यह दर्य नहीं योद्धा हैं योद्धा हैं अडानी जी, अमवानी जी ने बड़े से बड़े नेता खरीद लिए देश के सारे पी-अ-स-उ खरीद लिए देश की मीडिया खरीद ली लेकिन मेरे भाई को नहीं खरीद पाए और ना कभी खरीद पाएंगे गर्ब है मुझे इन पर और आप सब पर जैसे इनों ने कहा नफरत के बाजार में महबत की दुकान खोली है मैं यहां खड़े एक एक यूपी के कारे करता एक एक डेशवासी को कहना चाहती हूं हर गली में हर महले में हर गाओं में हर ब्लॉक में हर जिले में हर सडक पे यह महबत की दुकान की फ्रेंचाइज खोलो सब जगे दिखनी चाहिए क्योंकि अगर नहीं खोलोगे और नफरत की राजनीती लोगों को तोड़ने की राजनीती आगे बढ़ती रहेगी तो आपकी समस्याओं का कभी समाधान नहीं होगा रोजगार नहीं मिलेंगे अर्थ्यवस्ता मजबूत नहीं हो पाएगी मेंगाई नहीं घट पाएगी तो यह जो भारत जोड़ो यात्रा है यह जोडने की बात करती है लेकिन भूलिये मत यह किसलिए बात कर रही है यह इसलिए कर रही है कि जब एक जुट देश बनेगा जब ही मजबूत होगा जब आप सब साथ होंगे तभी आप इस सरकार से अपना हक मांग पाएगे जब तक आपको बिखेरा जाएगा आपको अलग किया जाएगा तब तक आपका ध्यान अलग अलग मुद्दों पर आकरशित कर पाएगे और आपका ध्यान केंद्रित होना चाहिए आपके रोजगार पर महंगाई को कम करने पर और विकास पर यही आपकी मांग होनी चाहिए तो अब यहाँ से यात्रा कश्मीर तक चलेगी आप सब साथ चलेंगे कोई मुझे पूछ रहा है कि आपके भाई को ठंड नहीं लगती छोटी सी टी-शिट पहन के चल रहे हैं ठंड में ठंड से इने बचाओ किसी ने किसी ने मुझे कल कावे ठंड से इने बचाओ जाकिट तो पहनो अलो फिर किसी ने मुझे पूछा कि आपको डर नहीं लगता इनकी सुरक्षा के लिए अब कश्मीर जा रहे हैं पंजाब से घुजवेंगे तमाम लंबी यात्रा करेंगे कश्मीर तक डर नहीं लगता तो नहीं मेरी जवाब ये मेरा जवाब ये है कि ये सत्य का कबच पहन के चल रहे है भगवान इनको सुरक्षित रखेगा और जब तक आप सब इस देश की सच्चाई को पहन चानेंगे तब तक भगवान इस देश की सच्चाई को सुरक्षित रखेगा पहचानिए एकता में ही आपका विकास है सब साथ चलिए पूरे देश भर में ये पेगाम ले जाएए एकता सभावना और प्यार का हम इस देश को बचा के रखेंगे इस देश को विक्सित बनाएंगे और नौजवानों को अपना हक दिल्वाएंगे जैहिन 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 जोडो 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 लिया नमस्कार